हेलो बच्चों, आज हम लोग हाइट एंड डिस्टेंस को टू बी कंटिन्यू किया जाए और एक्सरसाइज कब किया जाए 12.1 और क्वेश्चन देखेंगे 19 से लेके 21 तक। किस बुक से? तो न्यू एडिशन के RD Sharma के बुक से। ये बुक होता है मज़ेदार, तो मज़ा तो आने ही वाला है। सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होंगे और पूरा अगर RD Sharma बनाना चाहते हैं तो आप हमारा प्लेलिस्ट जरूर चेक कीजिए, आपको हर एक चैप्टर मिल जाएगा, हर एक चैप्टर मिल जाएगा, जितना आपको चैप्टर चाहिए सारा सबका सोल्यूशन मिल जाएगा। प्लेलिस्ट जरूर चेक करना, एमसीक्यू भी मिलेगा, साइंस भी डाल दिया है प्लेलिस्ट बना के, पढ़ाया तो पिछले साल ही था, ठीक है, तो सब चीज़ मिल जाएगा आपको। अब याद है क्वेश्चन नंबर 19 में क्या है, from the top of 7 metre high building the angle of elevation of the top of the cable tower is 60 degree. Questions पढ़ना, पहले फिगर बनाना, फिगर बन गया, खुद समझ में आ जाएगा करना क्या है हमें। तो लिखा क्या, from the top of 7 metre high building, एक 7 मीटर ऊंचा बिल्डिंग है, इसी का लंबाई जो है वो 7 मीटर है, ठीक है भैया। The angle of elevation of the top of the cable tower, tower हमेशा बड़ा होगा तो टावर इधर से बड़ा ले लेते हैं, ठीक है, ये टावर हो गया। लिखा क्या था, एलिवेशन कहाँ से, from the top of the 7 metre high building, building के टॉप से एंगल ऑफ एलिवेशन, ठीक है, किसका, केबल टावर का, कितना डिग्री है, 60 डिग्री, मतलब यहाँ से यहाँ 60 डिग्री, ठीक है। ये बिल्डिंग हो गया 7 मीटर ऊंचा, उसके फ्रंट में आप केबल टावर ले लोगे, बिल्डिंग के टॉप से जब उसके टॉप को देखते हैं तो 60 डिग्री का एंगल ऑफ एलिवेशन बनता है। And the angle of depression of its foot is 45 degree, और इसी टॉप से जब इसका फुट को देखते हैं तो एंगल ऑफ डिप्रेशन जो है वो 45 डिग्री बनता है, मतलब ये नीचे वाला 45 डिग्री। अल्टरनेट एंगल लगाओगे ऐसे तो ये भी आपका हो जाएगा 45 degree due to alternate interior angles, ठीक है। Find the height of the tower, ये जो केबल टावर है उसका ऊंचाई कितना होगा, बस यही फाइंड करना है। अब क्या करेंगे, जो भी फिगर बना उसका नामाकरण करेंगे, नामाकरण मतलब नेमिंग कर लेंगे। कैसे सर, तो ए से शुरू करो, ए, यहाँ बी, यहाँ सी, यहाँ डी और यहाँ ए बी सी डी, सारा हो गया। सबसे पहले मैंने आपको तरीका क्या सिखाया था हाइट एंड डिस्टेंस में, पहले छोटा ट्रायंगल फिर बड़ा ट्रायंगल। तो पहले छोटा ट्रायंगल लेंगे, कौन सा छोटा ट्रायंगल हो जाएगा, तो ये वाला A B E, A B E में टेन फोर्टी फाइव इसके बराबर, तो टेन बराबर क्या होता है, परपेंडिकुलर डिवाइडेड बाय बेस, ये परपेंडिकुलर और ये base, means A E divided by A B. A E कितना है 7, ए बी नहीं पता था लेकिन अब पता चल जाएगा क्योंकि टेन फोर्टी फाइव वन होता है, क्रॉस करेंगे तो ए बी आपका 7 मीटर आ जाएगा, ठीक है, 7 मीटर आ गया ए बी भी। अब लेंगे हम लोग ये वाला ट्रायंगल सी डी ई, क्योंकि वही एक ट्रायंगल बचा।
सी डी ई, और उसमें भी टेन, अधिकतर क्वेश्चंस में हम लोग टेन लगाते हैं, ठीक है। तो टेन बराबर परपेंडिकुलर बाई बेस मतलब सी डी और divided by C E. Tan sixty का value root three, C D नहीं पता है हमें, बट सी ई जरूर पता चल चुक सकता है कैसे, सात। और सॉरी सिंस में क्या लिख लोगे कि ए बी जो है वो सी ई के बराबर है, ए बी जो है वो सी ई के बराबर है, ये भी सात, मतलब सी डी जो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके निकालोगे वो सात रूट तीन मीटर, सेवन रूट थ्री मीटर के बराबर आ जाएगा। अब हाइट ऑफ टावर क्या होगा, तो उसके लिए तो सिर्फ अंग्रेजी लिख लेना है, काफ़ी हो जाएगा। हाइट ऑफ टावर वो किसके बराबर होगा, तो बी से लेके डी तक, बी से लेके पूरा डी तक, यहाँ से यहाँ तक, ये पूरा हाइट ऑफ टावर है। और वो बराबर हम लोग लिख क्या सकते हैं, तो B C plus C D. B C कितना होगा, तो ये सेवन, तो ये भी सेवन, ये सेवन यहाँ से यहाँ सात, यहाँ से यहाँ भी सात, और सी डी अभी भी निकालें सेवन रूट थ्री, दोनों में सात कॉमन, तो वन प्लस रूट थ्री मीटर, ठीक है। अगर रूट थ्री का वैल्यू गिवन है तो वैल्यू लिख लोगे वन पॉइंट सेवन थ्री या सेवन थ्री टू तक, और मल्टी प्लस करके मल्टीप्लाई कर लो सात से, तो आंसर ऐसे आपके बुक में यही आंसर होना चाहिए, सात ब्रैकेट के अंदर वन प्लस रूट थ्री, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की तरफ बढ़ते हैं। As observe from, as observe from the top of a 75 metre tall light house, the angle of depression of two ships are 30 and 45 degree, ठीक है, रेस्पेक्टिवली लिखा, लिखना चाहिए था। मतलब एक लाइट हाउस है जो 75 मीटर ऊंचा है, 75 मीटर, और दो शिप्स को देखता है, एंगल ऑफ डिप्रेशन नीचे की तरफ ऐसे देखा जाता है, दोनों शिप एक ही तरफ में है एग्जैक्टली बिहाइंड, और एक पे एंगल बनता है 30 डिग्री तो दूसरे पे बनता है 45 डिग्री, ठीक है। ये एनसीईआरटी में भी क्वेश्चन है ऐसा, ठीक है। ये 30 और ये 45, यहाँ तो 90 होना ही होना है, लाइट हाउस है आपका। कितना मीटर ऊंचा है लाइट हाउस, 75 मीटर। एक शिप यहाँ था, दूसरा शिप यहाँ था, एक पे 30 डिग्री, दूसरे पे 45 डिग्री बनता है। If one ship is exactly behind the other on the same side of the light house, light house के सेम साइड में, या तो इधर या तो उधर, तो हमने इधर बना लिया। Find the distance between the ships, मतलब यहाँ से यहाँ तक का दूरी क्या होगा, बस यही फाइंड करना है। ये जो अंडरलाइन किया ना, बस इतना ही निकालना है। अब हम लोग करेंगे क्या, फिर से नामाकरण, नेमिंग करेंगे। तो नेमिंग करने के लिए ए, यहाँ बी, यहाँ सी और यहाँ डी। पहले हमेशा छोटा ट्रायंगल फिर बड़ा ट्रायंगल। तो छोटा ट्रायंगल में कौन सा लेंगे, in triangle B C D, B C D, इस ट्रायंगल में।
Tan 45 किसके बराबर हो जाएगा, तो सी डी और डिवाइडेड बाई बी सी, क्योंकि perpendicular divided by base. C D कितना है 75, बी सी नहीं पता है, बट tan 45 पता है 1। क्रॉस करेंगे तो ये बी से सी जो है वो 75 मीटर के बराबर आ जाएगा। बी से सी किसके बराबर आ जाएगा 75, क्योंकि ये 75 तो ये भी 75 हो जाएगा। अब नेक्स्ट पूरा बड़ा वाला triangle में, इन triangle ए बी सी नहीं A C D, A C D tan 30 is equal to C D, C से D perpendicular by base A C, इसके जगह one by root three, C D के जगह नहीं पता है, नहीं सर पता है ना मुझे 75, ए सी नहीं पता है। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करोगे तो ए सी बराबर 75 रूट थ्री मीटर आ जाएगा। ए से सी कितना आ जाएगा 75 रूट थ्री, और ए सी बराबर क्या लिख सकते हो तो A B plus B C, 75 root three. Writing हमेशा अच्छा लिखने का कोशिश करना। ए बी पूछा जा रहा है और बी सी हम निकाल चुके हैं 75, तो ए बी के जगह ए बी प्लस और यहाँ 75, तो ए बी बराबर 75 root three minus 75 equal to 75 bracket में root three minus one metre. A B बराबर कितना हो जाएगा 75 under bracket root three minus one metre. यही फाइनल आंसर। ठीक है, अंग्रेजी में लिखना चाहते हो तो आप लिख सकते हो लास्ट में क्या, the distance between two ships is equal to 75 bracket under root three minus one metre. बस इतना ही, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 21 में क्या है, the angle of elevation of the top of the building from the foot of the tower is 30 degree. The angle of elevation of the top of the building from the foot of the tower, मतलब एक टावर है और एक बिल्डिंग है, बिल्डिंग हमेशा छोटा, टावर हमेशा बड़ा, तो बिल्डिंग इतना और टावर ऐसा ले लेते हैं। अब अंग्रेजी पढ़ते जाओ फिर से, the angle of elevation of top of building from the foot of tower, foot मतलब पैर, किसका पैर भैया, तो टावर का पैर। टावर के पैर से बिल्डिंग के टॉप को देखते हैं तो एंगल ऑफ एलिवेशन जो है वो कितना डिग्री बनता है, 30 डिग्री, मतलब ये जो एंगल बनेगा वो 30 डिग्री बन जाएगा। And the angle of angle of the top of the tower from the foot of the building is 60 degree. जब बिल्डिंग के फुट से देखते हैं टावर के टॉप को तो एंगल ऑफ एलिवेशन जो है ये आपका 60 डिग्री बन जाता है। ठीक है, एनसीईआरटी का क्वेश्चन है ये भी। If the tower is 50 metre high, ये आपका 50 मीटर, ये आपका कितना, ओहो मीटर ठीक से नहीं लिखा है, जीरो नहीं लिखा है, एडजस्ट कर रहे हैं, चलो अब ठीक है, 50 मीटर है। Find the height of the tower. ओहो बिल्डिंग का हाइट 50 मीटर नहीं है सर, टावर का हाइट, अरे अरे भैया कहो तबाह कर रहे हैं। ये आपका 50 मीटर है, इसका हाइट चाहिए, बिल्डिंग का हाइट चाहिए। Find the height of the building. Tower मतलब वो था ना बड़ा वाला। नेम लिखोगे कैसे, यहीं से शुरू करते हैं, ए बी सी, और ये D, A B C D, ठीक है, ए बी सी डी हो गया। पहले हमेशा छोटा फिर बड़ा ट्रायंगल, तो पहले हम लोग ए बी सी ट्रायंगल लेंगे, ये वाला ट्रायंगल। ऐसे वो ले लिया जाए तो ज़्यादा बढ़िया रहता, लेकिन चलो रूल इज़ रूल, छोड़ेंगे नहीं हम लोग, ठीक है। तो in triangle A B C tan thirty is equal to perpendicular by base, C by B. Tan thirty का वैल्यू वन बाई रूट थ्री और ए बी नहीं पता है, बी सी कौन सा पता है, क्रॉस करोगे तो B C is equal to A B root three metre, ठीक है, बी सी बराबर A B root three metre आ जाएगा। अब उधर वाला ट्रायंगल ले लोगे बी सी डी, ठीक है, तो tan sixty is equal to again perpendicular, तो सी डी परपेंडिकुलर हो जाएगा और बी सी आपका बेस हो जाएगा, इसका वैल्यू रूट थ्री और ये आ जाएगा सी डी के तो पता है ना मुझे फिफ्टी और बी सी नहीं पता, ऐसे ही क्रॉस कर लेंगे तो ये वैल्यू जो आ जाएगा बी सी बराबर बी सी बराबर फिफ्टी और डिवाइडेड बाई रूट थ्री मीटर, ठीक है। इसको यहाँ और इसको यहाँ कर लिए तो बी सी किसके बराबर आ गया, पचास बाई रूट थ्री मीटर के बराबर आ गया। बट हमको बी सी चाहिए नहीं था, चाहिए क्या था, ए बी। तो ए बी बराबर अगर यहाँ से अगर रखा जाए, चलो बी सी की जगह क्या लिख सकते हैं, ये वाला पुट कर लो, बी सी बराबर क्या लिख सकते हैं, A B root three is equal to fifty by root three, यहाँ से मीटर हटा लो, ठीक है। बी सी की जगह क्या लिख दिए, A B root three, B C की जगह ए बी रूट थ्री और फिफ्टी बाई रूट थ्री तो था ही, रूट थ्री मल्टीप्लाई में इधर आएगा तो डिवाइड में, ए बी बराबर fifty by root three into root three, पचास, root three by root three सिर्फ थ्री, और यही आंसर फिफ्टी बाई थ्री। बस इजी क्वेश्चन था, बहुत ईजी था, सिंपल था, एग्जाम में आ सकता है, लेकिन ऐसा नहीं सोचिएगा कि नहीं आ सकता है। आपको अप्रोच कैसे करना है क्वेश्चन पे, क्वेश्चन पढ़ना है, फिगर बनाना है, और फिगर अगर बन जाएगा तो पहले हमेशा छोटा ट्रायंगल फिर बड़ा ट्रायंगल लीजिए, हर एक क्वेश्चन बन जाना है। तो यहाँ तक देखने के लिए धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच। और अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर लेना, दोस्तों के बीच में शेयर कर लीजिएगा, और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और कंप्लीट RD Sharma सोल्यूशन देखने के लिए, कंप्लीट RD Sharma का सोल्यूशन देखने के लिए आप हमारा प्लेलिस्ट जाके चेक कर सकते हैं। डेली अपडेट के लिए इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। और एक चीज़ और कर सकते हैं, गर्व से कमेंट सेक्शन में जाके लिख सकते हैं जय हिंद जय भारत। ये तो करो कम से कम, कमेंट सेक्शन में जय हिंद जय भारत।